दोस्तों हम आज आए है 19-a में बिल्डर फ्लोर्ड और ये ग्राउन 19-a का अन्यूज़ बिल्डर फ्लोर है साथ-साथ आपको फर्स्ट फ्लोर का ये फ्लैट मिलेगा फोर बेडरूम फोर बात्रूम और चारों बेडरूम के साथ बाल्केनी ए एसी लगा हूँ है अन्यूज गेट इस गेट इस गेट में बाथूब मानजेस यहां लग लगल टीनघी लगी संट फ्लोर का फ्लायर है वीट बेस्मेंट है धाइसो स्क्वारीए अब ऐसेिगान चलते है जब ऐसे हुआ है तो चाहिनों को सब्क्राइब करना मिल्कूल मत भूजिएगा और वीडियो की स्क्रिप मिल्कूल मत कीजेगा थैंक यू इंट्री करते हैं मैं इस्टील का डोर लगा हुए यह इंट्री है इसके ड्राइंग का साइज आप देख सकते हैं ड्राइंग का इतना फुट का है एक दो तीन चार पांच है तो बज़टाद 24 फुट की इसकी लंबाई है ड्राइंग की काफी पड़ा है सिक्स सीटर सोफा भी लगेगा तो भी आपका यह पूरा खाली रहता है चोविश फुट की से जी ज्यादा इसकी लंबाई है ओपें कीचेन इंग बना रखें इन्होंने ओपें कीचेन में रखा है चीमनी लगड़ा सब कुछ बना रहे है कीचेन का आप साइज देख सकते हैं एंड चीमनी अटोमेटिक लगी हुई है इसमें कभी भी कोई नहीं रहा है बिलकुल अन्यूज फ्रैड है ओपें कीचेन का साइज भी काफी बढ़ा है और मैं फिर से बता हूँ एक दो तीन चार पांच छे चोविश फुर से भी ज्यादा इसकी लंबाई है यह देखिए की आपका ऊपीड किचेन एंड और यह आपका ओपिन कीचन है कीचन के साइज झाज आप देख सकते हैं एट ह्यारा यह फर्स बिट्रूम है př यह फ्रस बेट्रूम की लंभाई भी आपको चुराई बता दूंगा इसके साथ पर अधाश ब्हें के साथ बैठ्रूम है के तो और इसकी जो लंबाई है आपका एक दो तिन चार पांग छेज भाड़ाइ बारफिट लंबाई है बारफिट फूट और चोड़ाई भी अब को 1, 4, 4, 10, 12, 12 बारफिट लंबाई है आप बारह, 14 फूट इसकी चोड़ाई है रोम की साइज अब देख सकते हैं, जो इसके साथ भी बालकनी जाती है जो आपको दिखाएंगे इनों ने बालकनी बना रखा है और यह सामने मंदीर है और डीडिये इस प्लोट पे ग्रीन एरिया और मंदीर वगड़ा के लिए सोग रखा है तो सामने आपको कुछ भी नहीं आएगा तो हम इसको डवल इंट्री कर सकते हैं कॉर्णर का क्योंकि सामने यह आपको खुला रह रहते हैं यह सकेंड बेट रूम है हमारा इंट्री करते हैं इन्होंने कवर्ट बना रखा है और इसकी भी लंबाई आपको बता दू एक तो तीन चार पांच है नहीं चार चोविस पचीश अविस पचीश पुट की लंबाई पचीश फूट की लंबाई है आपको मैंसे द देखे का है यहां पर बात्रूम में यहां पर बात्टब बेगड़ा बना सकते हैं काफी बड़ा रूम है इतने आपको बड़े से बड़े से बड़े सोसाइटी के रूम साइज नहीं मिलेंगे 13 वाई 24 के ही रूम है और इसके साथ वही बालकेनी अताच है अब चलते तीस बैचरे चोथो बेडरूम में अब ड्राइंग बहुत ही बड़ा है आप यह देख सकते हैं में इंटर को म लगा हुआ है और इसमें हम मास्टर बेडरूम में लास्ट में चलेंगे पहले आपको इस रूम को दिखा दे हैं यह रूम के साथ भी बालकेनी अटैच है और बात के नहीं साड़ा टैच यह बात सुमा होगे और इसके साथ रूम साइज आपको दिखा दू चोड़ाई अगरा इसकी लंबाई की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 यह भी आपको 13 बाई 24 का रूम साइज है उससे भी बड़ा रूम साइज है यह सामने कवर बना हुए और यह रूम साइ अब चलते हैं सब चे बड़े रूम साइज जो मास्टर बेडरूम है हमारा यह मास्टर बेडरूम है और इसकी लंबाई पहले आपको बता देता हूं एक दो तीन चार पांक छे चोबाई से एठा चोबिस पचीस पुट की से ज्यादा लंबाई है पचीस फूट से फूट लंबाई है तेरा फूट तेरा बाई पचीस यहां से देखिए रूम साइज देखिए एक तैस चार फूट की है सामने कवर बना हूँ है काफी बड़ा बेट रूम मतलब यह मास्टर बेट रूम में आप बड़े से बड़े बेट लगा लो फेवे रूम आपका यह खाली ही लगेगा फॉल्स ही नहीं बड़ा किया हूँ है एंड बाक्सों में टैच है और इसकी बालकेणी अप चलते है जो सब्से बालकेणी है बर्स मिलती है फ़र्स पर मिलती है बड़ी बालकेणी हर रूम में जाली की दरवाजे भी लगेए और यह रूम साइज है आपका मैं अगर ऐसे दिखाऊं तो यह रखेए उस कोने से लेंके इस गोने तक यह बालकनी है बहुत ही बड़ी बालकनी और गेट से घुछते ही फ्लाट है और चारतर ग्रीन है यह आपका पार्किंग है साथ ही मैं बता दूँ इसमें आपको बेस्मेंट भी है आपको पार्किंग नीचे ग्राउंड फ्लो पे बनाए जिसमें दो आपको पा खासियत इतने बरे रूम पुड़े द्वार का के बड़े से बड़े से बड़े सोसाइटी के फ्लैट ले लो आपको यह रूम साइज ने मिलेगा 14 वाई 25 के रूम साइज है और पीछे आप देख सकते है मोर की आवाज आ रही है तो आपको प्योर फिलिंग मिलेगी ग्री बहुत बड़ रूम साइज है और यह बिलडर फ्लोर है फर्स्ट फ्लोर का है लिफ्ट है पार्किंग है बेस्मेंट है साथ ही साथ आपको तीन-तीन टैंकी लगी है और तीन गाडिया बड़े आडाम से लगती है और हम आगे ट्राइंग में बिल्कुल अन्यूज फ्लैट विठ लिफ्ट विठ पार्किंग और पार्किंग भी दो दो तीन तीन गारिया लगेगी आपके और बिलकुल अन्यूज फ्लैट और हर एक रूम जो मिनमम रूम साइज है वो तेरा भाई अठारा है और सबसे मैक्सिम जो साइज है वो तेरा भाई पचीश चपशीश है और चारों में बाल्किनी खुलती है चारों बात्रूम एटेज है हर रूम के साथ एसन लगी है और इसकी अस्किंग प्राइस है दोस्तो Grad १ार्टोğr फॉर करोर फिप्टी लाइक और शारे चार करोर और की आस्किंग है पार्टी मिटिंğ है और बिलकुल अन्यूस फ्लैट ह सारे चार करोर के आस्किंग है और जिन्होंने अभी तक चाइनल को सब्क्राइब नहीं किया काइनली प्लीज चाइनल को सब्क्राइब कीजिए जिसे वीडियो लाता रहेगा और आपके लिए सपनों का घर दिलाता रहेगा और नमबर नोट कीजिए 98110-38119 तेंक यूँ थाइस स्कॉर याट कौप आपको पूरा बेसमेंट मिलता है विच सारे चार करोर में बेसमेंट फलस फर्स्ट प्रॉर का फॉर बेडरूम का फ्लैट साइज देख बो धाइस स्कॉर याट का फ्लैट है यह साइज है तीन एसी के पॉइंट लगे हुए दो बात्रूम है यह पैंट्री एरिया बन जाता है आपका मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि इसके साथ फर्स प्लोर के फोर बेडरूम फोर बात्रूम अन्यूज प्लैट के साथ आपको मिलता है बेस्मेंट जो सारे चार को फोर मैंने बताया है उसके साथ यह बेस्मेंट मिलता है यह भी आप पते ए रिया भी नहीं चैल सब्सक्राइब बना सकते हैं जिसका साइज आप देख सकते धेको and इसके साथ आपको दो बाथ्रूम भी बनना हुए है जो भी अन्यूजड है फेर्ट बाथ्रूम यह रहा and सटेंड बाथ्रूम यह रहा एंडवास कई बना हुए काफी बड़ा धाइसो स्क्वार याट का बेस्मेंट मिलता है with first floor looking applied 4 bedroom 4 bathroom plus basement 200 square yard कुछ काम करानी जोती है यह भी एरिया आपका देखा तो है यहे भी क्याफिस बड़ा जोसई बैसलब सकते हैं पुस exhort बड़ा टोपन सकते में डॉक्ट क्लीनिक प्राइट में बन सकते हैं पिर मैं यहां से दिखाता हूं यह देखे कितना ब्रसाइज है यह एरिया के बाद भी आपको यह पूरा एरिया मिल रहा है यह देखे तो मैं एक बाद फिर से रिपीट कर रहा हूं फस्ट फ्लोर का 19A में फस्ट फ्लोर का गेट के सामने का यह आपको अन्यूज फ्लैट है वह थाउसिय। इसकार्यार में 4 बाद रूम 4 बाठ रूम चाड़ों बाल गेटरूम के साथ बालकीरिनी अटाच Dot और सात में आपको 1200 स्कॉर्र का बिगचस साइज का बेस्मेंट मिलता है वो भी बेस्मेंट में विल फर्णिस किया हुआ है, दो बात्रूम बने हुए है, हैंडवास है, एसी का लगा हो, पंखे में गड़ा लगे हुए, लाइट लगे हुए, टाइल फ्लोरिंग किया हुआ है, 200 स्कॉर यार के कोई भी कमर्सिल यूज़ आप कर सकते हो, तो आपको सारे 4 करोड में फर्स्ट लोर का फॉर बेटूम, फॉर बात्रूम प्लस बेस्मेंट मिलता है, मात्र सारे 4 करोड में, तो चैनल को सब्काइब करना बिलकुल मद भूलिए गा, और कॉल करना बिलकुल मद भूलिए गा, 981100-3819, थैंक यू,